दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप यूटूब से वीडियो लेके रंबल के उपर डालके पहले ही दिन से अपने वीडियोज को मॉनिटाइज करवा सकते हो देखे दोस्तों रंबल एक ऐसा प्लेटफोर्म है जो यूटूब का ही कॉम्पेटिटर आप क्या सकते हो रंबल.com नाम की ये वेबसाइट इसका एप्लिकेशन भी है सेम यूटूब की तरह ही वर्क करता है लेकिन जहां पे यूटूब पे आपको मॉनिटाइजेशन इनेबल करवाने के लिए 1000 सब्सक्राइबर एंड 4000 हवर का वाश टाइम चाहिए होता है रंबल के उपर ऐसी कोई भी डिमांड नहीं है रंबल पे आप देख सकते हैं लाइव भी चलते हैं एंड जो वीडियो अपलोड किये जाते हैं वो भी आप यहां पे देख सकते हैं व्यूज भी काफी अच्छे कासे यहां पे लोगों को मिलते हैं और अल्मोस्ट सारे फीचर इन्हों ने यहां पे एड कर दिये लाइक आप देख सकते हैं ट्रेंडिंग हो गया पेक्स हो गया हिस्टरी हो गई माई फीड हो गया सो कई टाइप के कॉपी पेस्ट के कंटेंट को यहां पे आज की डेट में काफी ज़्यादा देखा जा रहा है सो आप भी कैसे इस प्लेटफॉर्म के ऊपर कंटेंट डाल के अर्निंग कर सकते हैं लाइक मैं यहां पे चर्ज करता हूँ फणी वीडियोज सो देखते हैं क्या रिजल्ट हमें रंबल प्लेटफॉर्म के ऊपर देखने को मिलते हैं सो आप देख सकते हैं रंबल के ऊपर काफी फणी कॉन्टेंट अविलिबल है और लोग इन्हें देख रहे हैं काफी अच्छा कासा व्यूज जो है इनके ऊपर आपको देखने को मिल रहा है सो दोस्तों अब कैसे आप यहां पे कॉन्टेंट अपलोड करोगे कैसे आपको व्यूज मिलेंगे कैसे आपका मॉनिटाइजेशन इनेबल होगा कैसे आप यहां पे एकाउंट क्रियेट करोगे सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा सबसे पहले मैं आपको यह बताऊंगा कि आप कंटेंट लाओगे कहां से यूटूब से हर वीडियो लाके यहां पे नहीं डालना है यूटूब पे भी कुछ टाइप के वीडियोज है जो आप वहां से कॉपी करके ले सकते हो लाइक क्रियेटिव कॉमन वाले वो वीडियोज आप कैसे ढूंडोगे वो सब कुछ मैं आपको यहां पे बता दूँगा आप चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन प्रेस करते हैं चलिए शुरुवात करते हैं इस इंट्रास्टिंग वीडियो की आज की डियेट में यह जो रंबल बेसिकली प्लेटफॉर्म है यह बहुत ज़्यादा डिमांड में चल रहा है यूटूब पे भी काफी लोग इसके बारे में काफी कुछ एक्स्प्लेइन कर रहे सब देखे मान लिजे आप यूटूब से कोई विडियो लेना चाहते हो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे क्रियेटिव कॉमन सर्च करना आए क्रियेटिव कॉमन विडियो जो आपको मिलेंगे यहाँ पे रेके creative common आपने चर्च किया यह filter का option आएगा आपके सामने अगर आप mobile phone में यह सारे feature देखना चाते हो नीचे comment box में लिखके बताईए मैंने mobile phone का setup कर दिया है अब जो भी आपकी demand रहेगी वो content में आपको mobile phone पे भी explain कर सकता हूँ so filter पे click करना है and यहाँ पे यह creative common है इसके उपर आपको click करना है जैसे ही आप इस पे click करेंगे तो आप यहाँ पे creative common वाले वीडियोज जो है देख पाएंगे यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐसे वीडियोज मिल जाएंगे ये सौट देख पारे हो आप ये सारे के सारे creative common वाले वीडियोज है इनको आप अपने benefit के लिए use कर सकते हो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको multiple वीडियोज मिल जाएंगे अब आप चाहे तो इन में से 2-3 वीडियोज को combined करके जो है आप ऐसा कर सकते हो अनि यह था आप जो है खुद भी basically यहाँ पर कोई भी वीडियो लेक के उसको edit करके आप कर सकते हूँ अभी यहाँ पर देखिए बहुत सारे आपको funny content funny जो वीडियोज है वो मिल जाएंगे यहाँ पर ही अगर आपन funny वीडियोज सर्च करे funny animal clips हो गया बहुत सारे ऐसे वीडियोज मिल जाएंगे जिन पर आप देख सकते हैं YouTube पर 77 million, 16 million, 27 million, 5 million, 62 million views देखने को मिल रहा है यहाँ पर देखिए तो इन content को आप यहाँ से ले सकते हैं and edit करके इनमें of course आपको editing skill अपनी दिखानी है कुछ कुछ वीडियोज ऐसे भी होंगे जिनमें editing skill के requirement बिलकुल भी नहीं होगी और आप उन्हें directly भी यूज कर सकते हों अभी यहाँ पर इतना content है कि मैं आपको नहीं बता सकता कि कौन सा content आप लीजिए यह totally आपको ही डिपेंड आपको ही जो है select करना होगा but मेरा suggestion आपको यह रहेगा कि आप creative comment वाले वीडियोज लेंगे तो वह आपके लिए बहुत ज़ादा beneficial रहेगा यह चीज जो है मैं आपको यहाँ पर बता दूँ सो दोस्तों अब मान लीजिया आपने कोई video select कर लिया जिसको आप rumble के उपर upload करना चाहते हैं तो आप video को अपने phone में कैसे लोगे या अपने laptop के उपर कैसे लोगे तो आपको Google पर आना है 10 downloader, Umi, सो कहने का मतलब इतने ज़्यादा platform है कि आप यगिन नहीं करोगे कि कौन सा platform में यूज करूँ सो कौन सा भी कर सकते हो टॉप के टू platform में से right सो अब मानीजिया आपने video download कर लिया अब video को edit कहां पर करेंगे कैसे करेंगे वीडियो को edit करने के लिए आपको कोई खास skill के requirement नहीं चाहिए आप normally यहाँ पर आएंगे canva.com के उपर अगर आप जो है laptop या tablet या टेबलेट यूज करते हैं तो अगर आप mobile phone यूज करते हैं तब भी आप canva application का यूज कर सकते हैं play store पर easily आपको canva application मिल जाएगी canva application में आना है एंड यहाँ पर चर्श करना है YouTube video देगे कुछ इस टाइप से YouTube video जब आप चर्श करेंगे तो आपको different template मिल जाएगी आप यहाँ पर intro, outro सब कुछ develop कर सकते हैं एंड उसको adjust भी कर सकते हैं बहुत सारे आपको जो है intro free में ही मिल जाएंगे यहाँ पर देखिए यह जो आप देख पारे हो यह एक intro है बहुत ही interesting intro है आप देखी सकते हो और यह तो एक example है आपको यहाँ पर ऐसे second intro free में मिल जाएंगे इनका यूज करके आप अपने वीडियो को और जादा attractive बना सकते हो लास्ट में आप यह outro add कर सकते हो thanks for watching कहने का मतलब एक दम clear है आज की date में editing इतनी जादा आसान हो चुकी है बनी बनाई template का यूज करके जितनी आसान आज से पहले कभी नहीं थी अगर आप blank template create करना चाहते हो create blank पर click करेंगे तो आपके सामने design open हो जाएगी आपको यहाँ पर video select करने है फिर front में आपको वो template add कर दिनी है जो भी आप add करना चाहते हो like यहाँ पर यह add कर दिया आपने अब अगर मान लीजिए आप यहाँ पर countdown लगाना चाहते हो तो आप countdown लगा देंगे पहले 3 उसके बाद 2 उसके बाद 1 end उसके बाद यहाँ पर start सुब देखिए यहाँ से video को देखिए एक बार play करके मैं आपको दिखाता हूँ कि किस type का content यहाँ पर बनेगा सो यह सारी चीजे अगर आप यहाँ पर करते हो तो पैसा बहुत ही आसानी से बन सकता है रंबल जैसे प्लेटफॉर्म के उपर भी सो देखिए यह लोड होने में टाइम लेगा क्योंकि internet connection काफी slow है बट overall आप यहाँ पर कुछ इस type से content को form करोगे सो कहने का मतलब आप समझी चुके हैं इस type से आपको content को यहाँ पर create करना है एंड उसके बाद इस content को आपको आना है मैं account का overview आपको यहाँ पर show कर दूँ राइट सो मैंने account overview पर click कर दिया है अब यहाँ पर देख सकते हैं मेरा account overview यहनि की monetization मेरा enable है यहाँ पर कोई भी वीडियो अब तक मैंने upload नहीं किये क्योंकि बाकी काम ही इतने ज़्यादा है देख सकते हैं अभी तक zero dollar बनी हुई है YouTube earning, third party earning, rumble earning, total earning सब कुछ यहाँ पर zero बता रहा है क्योंकि latest में ही यहनि की कल यहाँ परसू जब मैंने इस पर वीडियो बनाया था तब ही मैंने यहाँ पर account बनाया है next यहाँ पर आप referral earning भी कर सकते हो तो आप refer की तरब भी ध्यान दे सकते हो referral earning भी आपकी यहाँ पर हो सकती है so overall कहने का मतलब यह है कि इस platform को आपको अपनी radar पर लेना चाहिए थोड़ा सा अगर आप चीजे यहाँ पर सीखने लग जाओगे एक बार आपको पता चल जाएगा कि क्या है यह platform कितनी earning आप यहाँ से कर सकते हैं so overall आपके लिए यह beneficial रहेगा क्योंकि अगर आप यह video देख रहे हो इसका साफ मतलब है कि आप अपनी online earning की journey को सुरू करना चाहते हो और online earning की journey को सुरू करना है तो इन जैसे platform को आपकोर्स आपको अपने ध्यान में रखना होगा इनको avoid करके नहीं चला जा सकता right सो यह चीज है अब यहाँ पे videos कैसे design करना है वो I think आप सब समझी चुके हो देखे इस type से यह videos पूरा जो है यहाँ पे run होता है और आप इनको जो है easily यहाँ से download कर सकते हो right यह देखे countdown कि टाइप से चल रहा है and उसके बाद जो है सीधा आपका video play होगा बहुत सारी ऐसी template है कोई video आपने मान लीजी जो download किया था उसको आप लगाना चाते हो तो यहाँ पे video section में जाओगे उस video को आपने upload किया होगा and यहाँ पे आप add page पे click करके उस video को ऐसे add कर दोगे तो वो video यहाँ पे add हो जाएगा right किस type से चीजे को जो है आपको workout करना है download करने के लिए share के button पे click करना है download के button पे click करना है and download कर देना है उसके पाद rumble पे video को upload करने के लिए यह जो icon है green color के icon के अंदर plus का icon इस पे click करना है यहाँ पे आप live भी जा सकते video भी upload कर सकते तो upload video के section पे आपको click करना है और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते है minimum जो है maximum जो है आप 15GB की file भी यहाँ पे upload कर सकते हूँ so इस पे click करके आप video को यहाँ पे upload करेंगे and video upload करते के बाद आपको description डालना है title डालना है, tag डालने है उसको public रखना है unless state करना है, private करना है वो आप पे depend करता है बट public करिएगा upload होने के बाद thumbnail आपको यहाँ पे select करना है and उसके बाद upload के बटन पे आपको click कर देना है आगे आने वाली videos में मैं properly आपको video यहाँ पे upload करके भी बताने वाला हूँ so video informative लगा तो video को like करिए channel पर पहली बार आयो make sure कि आप channel को subscribe करें हम मिलेंगे आपको next video में thanks for watching friend